आज mukesh bhakar ने अपने संबोधन में यह बात दोहराई भी है कि राहुल गांधी ने पूर्वी rajasthan से भारत जोड़ो यात्रा निकाली, भारत को जोड़ने का वो काम कर रहे हैं और Sachin pilot जो है वो पश्चिमी rajasthan में खास करके यात्राएं कर रहे हैं और उन्होंने जो जातीय नैरेटिव गढ़ने वाली जो बात है उसको लेकर mukesh bhakar ने भी कहा है कि सचिन पायलट इन सबसे ऊपर उठ के लीडरशिप को रखते हैं अपने साथ।
देखिए, पाँच साल तक सचिन पायलट ने जिस तरह से अपोज लीडर अपोजिशन के लीडर के बतौर, congress के प्रदेशाध्यक्ष के बतौर पूरे rajasthan में काम किया था, वो अभी भी उसका प्रभाव है और उन्होंने जो एक फॉलोइंग तैयार की थी वो फॉलोइंग यहाँ पर नजर आती है।
जी।
खासतौर पर चाहे परबतसर की सभा हो, चाहे आज हनुमानगढ़ में जो सभा हुई है या आने वाली सभाएं होंगी, आ, कहा जा रहा है कि जो भी सभा होगी वो पिछली सभा से बड़ी सभा होगी, उस तरह की तैयारी सचिन पायलट की तरफ से है।
जी। यूथ और महिलाओं का बहुत ज्यादा रोल नजर आ रहा है, काफी संख्या में इस सर्दी के माहौल में आना सर एक बड़ी,
और ख़ास तौर पर अभी शीतलहर का जो प्रकोप है जिस तरह से rajasthan में, और उसमें सचिन पायलट ने जिस तरह से ये आह्वान किया और जो भीड़ जुटा रहे हैं, वो निश्चित रूप से rajasthan की राजनीतिक सरगर्मी में और गर्माहट पैदा कर रही है।
तो क्या लगता है सर ये congress को अभी तक पायलट साथ लेके चल रहे हैं, पायलट को लेके कोई निर्णय नहीं कर रही है congress, और अगर मान लीजिए कोई निर्णय आगे भी नहीं रहता है तो इस प्रत्येक सभा में यह कहा जा रहा है प्रत्येक वक्ता की ओर से कि हमें पायलट के साथ रहना है। अगर पायलट किसी और दल में जाते हैं या अपना नया कुछ करते हैं तो क्या rajasthan के समीकरण और एकदम बड़े स्तर पे चेंज होंगे?
देखिए, मुझे लगता है कि अगर पायलट को इस तरह से इग्नोर किया जाता है अब और congress में उनकी कोई स्थिति नहीं बनती है, तो आने वाले वक्त में वो उसी तरह से congress के लिए दिक्कत खड़ी कर सकते हैं जिस तरह से उत्तर प्रदेश में पैदा हुई, बिहार में पैदा हुई।
जी। बंगाल में बना, जी।
वहाँ पर congress का पूरा वोट बैंक की पूरी तरह से खत्म हो चुका है। और congress जहाँ जहाँ कमज़ोर हुई है वहाँ भी अगर आप देखेंगे तो congress ने अपने ही लीडर्स को इग्नोर करके अपनी स्थिति खराब की, चाहे वो महाराष्ट्र में शरद पवार का उदय हो, चाहे ममता बनर्जी का पश्चिम बंगाल में हो, जगन रेड्डी का आंध्र प्रदेश में हो।
जी।
तो जहाँ जहाँ congress कमज़ोर हुई है वो अपने ही कारणों से हुई है। और अगर सचिन पायलट इस वक्त उस स्थिति में नहीं आते हैं तो मुझे लगता है कि जो स्थिति उत्तर प्रदेश और बिहार में congress की हुई थी वो स्थिति यहाँ भी पैदा हो सकती है, क्योंकि एक बड़ा वोट बैंक सचिन पायलट के साथ जुड़ा है और उनके साथ एक बड़ी अपील है सभी तरह के वोटर्स।